नेक्स्ट इसका question number 7 तो यहाँ पे question number 7 में हमें क्या दिया हुआ है कि जो दो लगातार even number है उनमें से जो बड़ा होगा उसका जो square है वो 36 ज्यादा है कि से smaller के square से तो हमें वो number बताने है कि वो कौन-कौन से number होगे तो यहाँ पे देखे हम let कर लेते हैं पहले इन दो लगातार जो even number है इनको तो यहाँ पे देखे क्या होगा let first even number कि माल लिजिए जो first even number है वो क्या होगा 2x होगा then second even number यह हो जाएगा हमारे पास 2x plus 2 according to question क्या कहा है यहाँ पे इसने कि जो greater number होगा यहाँ से इन even number में जो greater number होगा उसका जो square है वो क्या होगा second के means smaller के square से 36 ज्यादा होगा ठीक है तो यह 2x plus 2 इसका जो square है वो क्या होगा smaller के square से 36 ज्यादा होगा इसके square से 36 ज्यादा होगा तो इसमें add करने के बजाए हम इसको इसमें add करेंगे, जिससे कि हम equal कर सकें इसको, तो यहाँ पे इसको open कर लेते हैं, a plus b का whole square बन गया, तो यहाँ पे a square, means 2x का square जो बनेगा, वो क्या बनेगा, 4x square, ठीक है, and यहाँ पे b का square यह बनेगा, 4 and 2ab, 2 to the 4 to the 8x, ठीक है, and यहाँ पे यह हो जाएगा, 4x square and plus 36, तो 4x square से 4x square cancel out हो जाएगा, यहाँ पे बचा, 8x plus 4, it is equal to 36, ठीक है, तो 8x, it is equal to, क्या बचाएगा, यहाँ से, 36, यह 4 plus का है, उदर जाके, transpose होके हो जाएगा, minus का, तो 8x, it is equal to, क्या बचाएगा, 32, x की value निकाल लेते हैं, यहाँ से, अभी क्या है, multiply में है, उदर जाके हो जाए तो यह क्या है, 2x है, क्या है यह, 2x, तो 2 into 4, तो first number होगा हमारे पास क्या, 8 होगा, and second number है, 2x plus 2, ठीक है, 2x की value है, 8, 8 plus 2, 10, तो हमारे पास 8 और जो 10 है, वो लगातार even number होगे, ठीक है ना?